Hello everyone, welcome back to my channel. और ये नेचुरल फ्रेम है, जहाँ मैं जा रही हूँ वहाँ पे रास्ते में पड़ता है। आज मैं जा रही हूँ Devda Mandir, ये उड़ीसा और JAGDALPUR के बीच में पड़ता है। अड़ावाल होते हुए हम लोग जाएंगे। JAGDALPUR से मे बी ट्वेंटी किलोमीटर कुछ पड़ता है। और बारिश के मौसम में बहुत सुंदर नज़ारा था, बहुत ज़्यादा। और बीच में एन एम डी सी नगरनार का पड़ता है, बहुत बड़ा है, बहुत ज़्यादा ही बड़ा है। अभी तो अभी तक बन ही रहा है, नहीं पता और कितने सालों तक बनेगा, लेकिन बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा था। बारिश के मौसम में कहीं जाने का अलग ही मतलब जुनून रहता है और मज़ा भी आता है। मौसम बहुत अच्छा था क्योंकि बस्तर में बहुत ज़्यादा बारिश होती है। ये टर्न है जहाँ से हम लोग मेन Devda Mandir का रास्ता है ये, और दोनों साइड बहुत ज़्यादा सुंदर नज़ारे थे। और साइड में जो हमारे लेफ़्ट साइड में है पूरे नगरनार के हाउसिंग और कॉलोनीज थे, सी I S F के कॉलोनी थे, और हर जगह ग्रीन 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 हर जगह। बारिश के मौसम में जाने का यही फ़ायदा है। ये जो फाटक के पार हमको जाना है, ट्रेन आ गई थी तो रुक गए थे हम लोग। और यहाँ से शुरू होता है ये एंट्रेंस है Devda Mandir का। और Devda Mandir के बारे में कहा जाता है कि अगर मतलब आपकी मनोकामनाएं पूरी हो जाने से वहाँ पे मिट्टी की मूर्तियाँ चढ़ाई जाती हैं। और ना मेरे देवड़ा में जो shiv मंदिर है उनको झाड़ेश्वर बाबा भी कहते हैं, क्योंकि ये जंगल के बीच में से गुजरते हैं। अभी तो बहुत अच्छा रोड बन गया है, कुछ सालों पहले क्या लास्ट ईयर में मेरे ख्याल से ट्वेंटी ट्वेंटी और ट्वेंटी वन में ही इतना अच्छा रोड नहीं था, बहुत मतलब बहुत ज़्यादा ख़राब रोड था। अभी बहुत ज़्यादा अच्छा बन गया है, पूरे आराम से आप लोग जा सकते हैं, बहुत अच्छा लगता है वहाँ पे जाने के। शिवरात्रि में तो यहाँ मेला भी लगता है, पूरा बाज़ार लगे रहता है, वो ये पूरा भरा रहेगा, बाज़ार लगा रहेगा, एक से एक चीज़ मिलते रहेंगे। लेकिन अब हम लोग पहुँच चुके हैं और इसका ना मतलब अभी तो बहुत अच्छा बन चुका है, पूरा मंदिर को भी अच्छे तरीके से बना दिया। पहले इतना बड़ा मंदिर नहीं था, पहले बहुत छोटा सा मंदिर था। और बहुत अलग-अलग मान्यताएं हैं यहाँ की। मेरे को तो बहुत ज़्यादा पसंद है यहाँ आना। मैं हर साल एक बार आते ही हैं हम लोग। मेरा मन तो हमेशा रहता है आने का, लेकिन you know मेरे दोस्त मेरे पापा आते नहीं हैं जल्दी, उनको मनाना पड़ता है। ये पूरा साइड से व्यू है, बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा था। अभी तो पूरा नीचे टाइल्स भी लग गया है तो और ज़्यादा अच्छा लग रहा था। और अब मैं अंदर दिखाने वाली हूँ, सामने में नंदी जी बैठे हुए हैं shiv जी के सामने। अब हम लोग अंदर जाएंगे। अंदर में तो घंटी का आवाज़ घर में बजता है तो थोड़ा मेरे को इरिटेशन होता है, लेकिन मंदिर का घंटी का आवाज़ बहुत ज़्यादा मेरे को काम करता है। और मैं अपने घर से खूब सारा गुलाब का फूल तोड़ के लेकर गई थी, मैंने shiv जी को चढ़ाया। और आप देख सकते हैं कि आज संडे था, मैं संडे के दिन गई थी तो भीड़ उतना नहीं था। मंडे के दिन जाती तो बहुत ही ज़्यादा भीड़ रहता है। मंदिर के राइट साइड में ही ना एक छोटा सा तालाब है। पहले, अभी तो टैप वाटर लग गया है, पहले जब टैप वाटर नहीं था ना तो यही छोटा सा तालाब था, वहीं से ना पानी भर के लेकर जाते थे। वो जो सामने में आप जितने भी सब देख रहे हैं ना, वो सब मूर्तियाँ जो जिनकी जिन लोगों का भी जो भी उन लोग मन्नत मांगे थे वो पूरा हो जाता है तो उन लोग चढ़ाए रहते हैं। तो उसको एक जगह पे इकट्ठा करके रख दिया गया ये देख सकते हैं आप लोग। ये पूरी मूर्तियाँ हैं, मिट्टी की बनी हुई मूर्तियाँ हैं, पूरा अच्छे से रखा है। यहाँ पे भी एक छोटा सा shiv जी का था, वहाँ पे भी चढ़ा रहे थे, सब लोग पूजा कर रहे थे और बहुत अच्छा लग रहा था ये। और ये वापस हम आ चुके हैं। Thank you for watching और सारी वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और लाइक ज़रूर करें। Thank you.